शेरू, प्लीज कुछ खा ले, सुबा साड़े ग्यारा पेज़े से तुने कुछ नहीं खाया शेरू, शेरू, प्लीज कुछ खा ले मैंने आप से कितनी बार काया, एक बार फैसला आजाए मैं फिर खालूँगा, शेरू, फैसला आ चुका है हमारा प्राइम मिनिस्टर ना एहल हो चुका है शेरू, तो इस बात हो क्यो तसलीम नहीं कर रहा कैसी बाते कर रहे हैं, रिमोट उठाएं, जियो लगाएं, फैसला बसाने ही वाला जियो तो खुद यतीम हो चुका है शेरू, अब वो तुझे क्या दिखाएगा फिर वही बात, अभी देखना, सुल्खरू होते ही मेरा प्राइम मिनिस्टर प्रेस कॉन्फेंस करेगा और तमाम साज़शों को बेनकाब करेगा, और फिर दलाल चौधरी और दानियाल अजीज़ को वजारते मी तो देनी है उन्हें तो अब वजारते जिल्लत और उस्वाई ही मिल सकती है शेरू और कुछ नहीं मिल सकता लगता है आपको सकता हो गया, इतनी तजर्बा कार टीम के होते हुए कोई कैसे इनने नाहिल कर सकता खौजा आसिफ, साद रफीक, आबिद शेर अली ये सब लोहे के चने हैं, इन्हें कोई नहीं नहीं चबा सकता शेरू अदलिया नहीं चबा भी लिया और धूक भी दिया, खौजा आसिफ का तो अपना अकामा निकला आया है साद रफीक भी अपनी ट्रेन की पटड़ी से उतर चुका है, फैमली के वीजे लगवा रहा है, और अब वो रॉकेट पे जाएगा और आबिद शेर अली, वो तो इतना इंपोर्टन भी नहीं कि उस पे केस किया जाए, उसको तो रान असना उल्ला ही काफी है शेरू, तू मेरी बाप माल ले, पफू, पाँचों पेपरों में फेलो गया शेरू, तू बिद्वा हो गया शेरू, तू बिद्वा हो गया जब छुपा नहीं सकते हैं, तो चोरी करते हैं क्यूंवा रहाँ परबाद हो गए हम लुट गए हमारे सरी हुजड़ गए शेल फिकर ना कर मेरी जा तू फिकर ना कर कुछ नहीं होगा मेरे पास एकाल है क्या हुम पार्टी बदल लेते हैं क्या सिर्दारी इसके पारी बारी है